नमस्कार, स्वागत है दर्शकों का INBCN की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में। हम अपने जीवन के राह चलते रहते हैं, हमारा अपना अपना प्रोफेशन होता है, लेकिन जहां जिम्मेदारी आती है वहां पे उस व्यक्तिमत्व के अंदर ही कुछ प्रतिभाएं होना आवश्यक होता है। और कुछ प्रतिभाएं ऐसी होती हैं जिन्हें वो तमगा लग जाता है तो वो तमगा उनके व्यक्तिमत्व का एक भाग हो जाती है। आज हमारे INBCN में जो शख्स मौजूद हैं, मैं उनका स्वागत करता हूं। हमारे महाराष्ट्र के ऊर्जा मंत्री और nagpur जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितीन राऊत जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा मैं दर्शकों से बता रहा था कि ऊर्जा मंत्री और पालक मंत्री, ये दोनों स्वभाव जो है सर आपके अंदर में हमने देखे हैं। आप में एक पालकत्व का भी भाव है और ऊर्जा, ऊर्जा मंत्री के रूप में आप में ऊर्जा भी है। जब आपने पदभार संभाला तब से ही आपके राह में एक चैलेंज थे, तब से लेके अब तक की जर्नी, इसको हमारे दर्शकों के साथ में थोड़ा सा साझा कीजिए।
एक तो 2019 में चुनाव हुआ विधानसभा का अक्टूबर महीने में, और चुनाव के पश्चात नई सरकार बनाने को थोड़ा समय लगा और नवंबर एंड में वह सरकार बनी और दिसंबर में पहली बार, अ, महाराष्ट्र का अधिवेशन nagpur में लिया गया।
जी। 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 जी।
तब हम छह ही मन-, मंत्री थे यहाँ पर और सभी मंत्रियों के पास, अ, पाँच पाँच छः छः डिपार्टमेंट वहाँ रहे। और उसके बाद जनवरी महीने में मुझे यह ऊर्जा विभाग प्राप्त हुआ, बिजली का, अ, विभाग मुझे प्राप्त हुआ।
जी।
और बिजली का विभाग प्राप्त होने के समय ही महाराष्ट्र का दूसरा अधिवेशन मुंबई में शुरू हुआ और वो अधिवेशन के ही चलते चलते मुझे थोड़ी तकलीफ हुई और मेरे दिल का, अ, थोड़ा सा इश्यू क्रिएट हुआ और मुझे छह स्टेन यहाँ पर लगी।
शुरू हुआ। जी।
और फिर उसके पश्चात मैं वापस अधिवेशन में आया और आने के पश्चात दो दिन में ही अधिवेशन को, अ, बंद कर दिया गया, चूँकि भारत में corona 19 का प्रादुर्भाव चालू हो गया था और उस संकट का मुकाबला करने के लिए भारत के प्रधानमंत्री ने पूरे देश के अंदर लॉकडाउन, लॉकडाउन घोषित किया।
चालू हो गया था।
और लॉकडाउन घोषित करने के बाद मेरी जिम्मेदारी बिजली मंत्री के नाते और बढ़ गई, क्योंकि बिजली तो आजकल अत्यावश्यक हो गई है और हर किसी को बिजली लगती है।
बिल्कुल सही।
और उस पीरियड में जब लॉकडाउन हुआ तो सारे लोग अपने अपने घरों में तकरीबन कैद जैसे हो गए थे।
कैद से हो गए थे।
सभी के मोबाइल चालू थे, उसका चार्जिंग करना, टीवी चालू था, उसका टीवी देखने का प्रमाण बढ़ गया था। लैपटॉप, कंप्यूटर भी चालू थे क्योंकि वर्क फ्रॉम होम का काम चालू हो गया था।
सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का उपयोग बढ़ गया था।
सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का उपयोग बढ़ गया था। और टीवी देखने का प्रमाण बढ़ गया था। लैपटॉप, कंप्यूटर भी चालू थे क्योंकि वर्क फ्रॉम होम का काम चालू हो गया था।
सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का उपयोग बढ़ गया था।
सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का उपयोग बढ़ गया था। और 24 बाय सेवन बिजली देना यह भी अत्यावश्यक था। तो बखूबी हमने उसको निभाया और उसके बाद दूसरी लहर आई। तो पहली लहर में ही मुझे खुद को भी आ, corona हो गया था और मेरी पत्नी को भी corona हुआ। वे nagpur में एडमिट थी और मैं मुंबई में एडमिट था, लेकिन आ, हम दोनों अच्छे स्थिति में आ गए। तो दूसरा आ, लहर चालू हुआ।
दूसरी लहर चालू हो गई उसके तुरंत बाद।
दूसरी लहर चालू होने के पश्चात ऑक्सीजन की भी कमियां आने लग गई, बेड की भी कमियां आने लग गई और हमने पहले ही लहर में उसको कंप्लीट करने के लिए ठान लिया था। तकरीबन मैंने पालक जिले का पालकमंत्री इस नाते से 188 करोड़ रुपया माइनिंग फंड से आ, corona के संकट को आ, रोकने के लिए और उससे हमारे nagpur की जनता को, जिले की जनता को सुरक्षा मुहैया करने के लिए, स्वास्थ्य सुरक्षा मुहैया करने के लिए मैंने आ, सभी अस्पतालों को, आ, सरकारी अस्पतालों को वो दिया, जिसमें आ, मेडिकल कॉलेज और इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज में हॉस्पिटल दोनों को काफ़ी मदद हुई और उनके वजह से हम सारे गरीबों को मदद करने में काफ़ी अच्छे से काम कर सके।
काफ़ी मरीजों की जानें बचाने में भी उसकी सहायता हुई।
हाँ जी जी जी। और पहली लहर के वक्त मैं आपको बता दूं कि मुझे दो बार बाय रोड दिल्ली जाना पड़ा, बाय रोड बंबई जाना पड़ा, मुंबई जाना पड़ा।
जी। मुंबई जाना पड़ा।
वो इसलिए जाना पड़ा मुंबई कि यहाँ पर खाने के लाले पड़े थे लोगों के, लोगों को खाने की तकलीफ हो रही थी, राशन मिल नहीं रहा था दुकानें बंद होने से, और जनरल स्टोर्स भी शुरू नहीं थे।
जी, सही बात है, वो दौर भी देखा है सबने।
तो वो तकलीफें देखकर हम मंत्री करके सरकार से बात करना कि सरकार ने कुछ पैकेज करना चाहिए, पैकेज बनाना चाहिए और वो देना चाहिए। तो सरकार ने माननीय मुख्यमंत्री उद्धव जी बाला साहब ठाकरे जी के लीडरशिप में उसको मान्यता दी और वह पैकेज हमने बनाया। लेकिन हमने उस पैकेज को बाकी जिलों से अलग ढंग से बनाया ताकि लोगों को नाश्ते के लिए भी चीज़ें उपलब्ध हो सके, चाय भी उपलब्ध हो सके, उनके खाने का सामान उपलब्ध हो सके, सब्जियां उपलब्ध हो सके। तो सब्जियां ग्रीन वेजिटेबल्स तो हम दे नहीं सकते थे क्योंकि खराब हो जाती है, प्याज हम दे नहीं सकते थे क्योंकि खराब हो जाता था।
जी।
तो ये सब आप सबको ऑल्टरनेट करके उसके पैकेजेस बनाकर लोग अपने महीना भर कैसे चल सके उसका प्लानिंग करके हमने उसको कोशिश की और उसमें हमने सफलता प्राप्त की। दूसरी लहर के वक्त दूसरी बातें चालू हुई, उसमें बड़े पैमाने पे लोगों को बेड न मिलना, ऑक्सीजन नहीं मिलना, यह बातें चालू हुई।
ऑक्सीजन ऑक्सीजन
और वो बातें करते वक्त ही हमें बहुत जद्दोजहद करनी पड़ी कि बेड का प्लानिंग किस प्रकार से हो। तो हमने उसका माइक्रो प्लानिंग किया। सभी अस्पतालों में हमने आईएएस अधिकारी तैनात करके उनके माध्यम से उस प्लानिंग को एक आकार देकर लोगों की सहूलियत बढ़ाने की कोशिश की, एम्बुलेंसेस उपलब्ध कराने की कोशिश की, प्राइवेट अस्पतालों को वर्किंग करने के लिए लगाया, उन पर गरीबों को कितना परसेंट लेना नहीं लेना उसके बारे में भी कोशिश की गई।
उपलब्ध कराई,
और ऑक्सीजन के बारे में भी हमको माइक्रो प्लानिंग करना पड़ा क्योंकि भिलाई से ऑक्सीजन लाना पड़ता था, हमारे यहाँ कम पड़-, पड़ता था, तो टैंकर्स की अरेंजमेंट करना, टैंकर्स को ऑर्डर करना, फिर उसकी सिलेंडर्स में तब्दीली करना, ये तमाम बातों को करने के लिए हमको वो चीज़ करनी पड़ी।
ऑक्सीजन आने पड़ते थे,
साथ में इंडस्ट्रीज में जाने के लिए लोगों को काम करने के लिए भी मजदूरों को कई सहूलियत दे सके उसके बारे में भी ये करना पड़ा। कुछ, अ, ब-, दुकानें कुछ समय के लिए खोलना बंद करना, उसका टाइमिंग्स, इसकी भी टाइम मैनेजमेंट करनी पड़ी, उसका भी व्यवस्थापन करना पड़ा।
टाइम मैनेजमेंट करना पड़ा था, एक्स्ट्रा टाइम।
इन तमाम बातों को करते करते आखिरी के समय में एक नई बात सामने आ गई, वो, आ, आ, जिसको हम म्यूकरमाइकोसिस कहेंगे, और वो तीसरी लहर में बड़े पैमाने पे हमको वो देखने को मिला और उससे भी काफ़ी क्षति पहुंची।
म्यूकोरमाइकोसिस बोलते थे। जी बिल्कुल सही
कई हमारे परिवार, हमारे दोस्त, आ, ये, आ, उसमें धराशायी हुए, उनको मैं आदरांजलि व्यक्त करना चाहूँगा और उस प्रकार से मैंने उसका मुकाबला करने की कोशिश किया।
जी, उनके शिकार हो गए।
आज तीसरी लहर भी हमारे यहाँ से जा चुकी है। अच्छा खासा हमने टेस्टिंग लोगों का करा के कोमार्बिड्स लोगों की प्रायोरिटी देखकर उनका वैक्सीनेशन का प्लानिंग भी हमने किया। और मैं आपको बता दूं कि मुंबई के कंपैरिजन में, मुंबई के कंपैरिजन में हमने भी अपनी वैक्सीनेशन को काफ़ी आगे बढ़ाया, बड़े पैमाने पे उस पर काम किया। वैक्सीनेशन होने के बाद बूस्टर डोज का भी समय आया तो बूस्टर डोज के भी व्यवस्था की गई और आज हम अच्छे हालात में दिख रहे, लेकिन फिर भी चौथी लहर का डर अभी पैदा हो चुका है और उसके लिए भी नियोजन करना अत्यावश्यक हो गया है।
बिल्कुल आगाज, नितिन जी बिल्कुल आगाज हो चुका है उसका है। और पालक मंत्री के नाते सबसे बड़ी जिम्मेदारी तो आप पर ही आती है।
मेरी बनती है और मैं उसको बखूबी संभालने की कोशिश कर रहा हूँ और मैंने संभाला है।
नहीं, बिल्कुल आपने सहा, और हमने भी देखा है हमारे चैनल के माध्यम से भी हमने आपको देखा है कि आपने कितनी मशक्क़त की, कितनी बार आप ऑफिस में बैठे रहते थे, कितना कोऑर्डिनेशन करते थे, रात को दो-दो बजे तक ने आपने वो सब किया हुआ है। और आपकी पूरी टीम को भी हम इसका श्रेय देंगे कि सबने एक टीम आपके नेतृत्व में जो है nagpur को बहुत सही तरीके से संभाला। आज के दौर में आते हैं डॉक्टर साहब, फिर एक चैलेंज आपके सामने है। पूरे देश में इलेक्ट्रिसिटी का संकट है, महाराष्ट्र में भी है, लेकिन मैं इस बात का यहाँ पे ज़रूर उल्लेख करना चाहूँगा, दर्शकों को बताना चाहूँगा, बीते 60 सालों में जो नहीं हुआ वो महाराष्ट्र में हुआ है। पूरे महाराष्ट्र में डॉक्टर नितीन राऊत जी के नेतृत्व में 8000 मेगावाट बिजली का उत-, रिकॉर्ड उत्पादन 26 और 27 अप्रैल को किया गया। इसके पीछे की धारणा, इसके पीछे की मेहनत, आप इसको किस तरह से विकसित करेंगे डॉक्टर साहब?
देखिए, जब कोयले का संकट पहली बार आया था तो वो संकट कोई अकेले भारत में नहीं आया था, तो पूरे संसार में आया था।
जी।
और उस समय आपने देखा होगा कि बड़े-बड़े देशों में अंधेरा छाया हुआ था और उस पर से हम जब गुजरना चालू हुआ और वहाँ से बाहर निकले तो ये दूसरी बार कोयले का संकट हमारे देश में आया है। और मैं आपको बता दूं कि पहली जब संकट आया कोयले का, उसी समय कोयला मंत्रालय के सचिव ने सीआईएल को चेतावनी दी थी कि आपका व्यवस्थापन गलत होने के वजह से हम अपने देश के बिजली घरों को कोयला, कोयले की आपूर्ति सही ढंग से नहीं कर पा रहे। और आप जब दूसरा उस पर संकट आया तो वही बात मैं दोहराना चाहता हूँ कि केंद्र सरकार की जो नीति रही है, उनके कंपनी का जो व्यवस्थापन रहा है, वो माइक्रो प्लानिंग नहीं हो सका, क्योंकि सीआईएल एक कंपनी है और उसके नीचे जो सब्सिडरीज कंपनीज होती है, वो सब्सिडरीज कंपनीज अलग-अलग ढंग से अपना काम करती है। उसके नियोजन में और उसके व्यवस्थापन में कहीं अड़चन आई और वो अड़चन उत्पादन के साथ आते आते वह जो ट्रांसपोर्टेशन करके बिजली घरों को पहुंचाया जाता तो रेल के रैक के साथ भी उसका संबंध आता है, उसमें भी कमी आई। बड़े पैमाने पे जो कोस्टल इलाके में इंपोर्टेड कोल पर जो बिजली घर काम करते थे, उन्होंने देसी कोयला वापरना चालू किया, क्योंकि इंपोर्टेड कोल के दाम रशिया यूक्रेन की लड़ाई में काफ़ी बड़े बड़े पैमाने पे बढ़ गए और कोयला की आपूर्ति नहीं होने के वजह से उनको उस पर जाना पड़ा। तो एक प्रेशर इंटरनल और एक्सटर्नल ये केंद्र सरकार की इन कंपनियों के ऊपर आना चालू हुआ और उस कंपनियों ने उसको नहीं पहचानने की वजह से इस देश के अंदर भी वो चीज़ खड़ी हो गई, जिसके वजह से आप देखेंगे कि आज महाराष्ट्र भले ही यहाँ लोड शेडिंग से मुक्त है। आपने यहाँ कहा कि हमने पिछली 60 साल का रिकॉर्ड तोड़कर 8000 मेगावाट बिजली उत्पादन यहाँ पर किया। चूंकि माननीय प्रदेश के मुख्यमंत्री उद्धव जी बाला साहब ठाकरे जी ने हमको टारगेट दिया था कि क्या आप ये टारगेट कंप्लीट कर सकते हो, तो हमने वो चैलेंज को स्वीकारा और बहुत जल्दी वो चैलेंज पूरा किया। साथ में और एक रिकॉर्ड टूटा है जिसका जिक्र आपने नहीं किया कि हमारे टोटल 27 प्लांट चलते हैं, तो 27 के 27 प्लांट एक साथ चले और उसका पीएलएफ भी 85% रहा, जबकि एमईआरसी ने पीएलएफ 75% हमको बोला कि कम से कम 75% चलना चाहिए, हमने 85% चलाया। तो यह एक प्रकार का उच्चांक ही हुआ है। और उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि हमारी महाजेनको कंपनी ने 34 पैसे से लेकर 35 पैसे उत्पादन का खर्चा भी कम किया है। तो यह भी अपने आप में एक रिकॉर्ड हुआ और तकरीबन 4 अवार्ड हमारे उस महाजेनको कंपनी को मिले। महावितरण को भी 3 अवार्ड्स मिल चुके हैं, महाट्रांसकॉम को भी 9 अवार्ड मिल चुके हैं। तो हमारी कंपनियां फुल स्विंग में काम कर रही। यह करते वक्त हम लोगों ने फिनेंशियल मैनेजमेंट भी किया। एक तरफ उत्पादन का मैनेजमेंट दूसरी तरफ खर्चा करने का मैनेजमेंट, तीसरी तरफ ट्रांसपोर्टेशन का मैनेजमेंट, क्योंकि हम ट्रांसपोर्टेशन बिजली का करते, बिजली तो विदर्भ में ज़्यादा पैदा होती है, उसका ट्रांसपोर्टेशन करते हैं।
और दूसरी तरफ खर्चा कम करना। जी।
और ट्रांसपोर्टेशन में आपने देखा होगा कि बड़े पैमाने पे एटीसी लॉसेस होते हैं और वो लॉसेस जो होते हैं वो लॉसेस को हमने 5% कम किया।
जी।
फिर हमारी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी में जो लीकेजेस रहते हैं ट्रांसपोर्ट ग्रिड के, वो लीकेजेस को भी हमने 1% यहाँ पर कम किया है और उसको रोकने की भी हमने कोशिश की है। मैं आपको बता दूं कि तकरीबन जो हुक लगते थे, हुक लोग आंकड़े डालते थे और बिजली की चोरी करते थे, वो चोरी पर भी हमने पाबंदी लगाई।
एनक्रोचमेंट करेंगे तो बिजली चोरी।
इक्यावन हजार के आंकड़े हमने पकड़े हैं और उसको निकाला है, जिसमें 200 मेगावाट की बिजली चोरी हमने रोक दी है और उसके वजह से हमको जो आ, बचत हुई है वो बचत जो हो गई वो 800 करोड़ के ऊपर है।
बहुत अभिनंदनीय बात है।
और रोज की 50 करोड़ की बचत हो रही है हमको इस चोरी को रोकने में। तो ये भी काम हमने यहाँ पर करने की कोशिश की और उस प्रकार से हमारा काम चल रहा है।
सर, आपने जो जो विश्लेषण दिया और जितने अवार्ड्स आपको मिले उसके लिए आपकी और आपकी टीम सचमुच में अभिनंदन की पात्र है। लेकिन जहां आपने केंद्र सरकार का जिक्र किया, केंद्र सरकार ने तो उल्टा आपके ऊपर में आरोप लगाया कि आपने कोयले का पैसा ही नहीं दिया।
बड़ी अच्छी बात पूछी। पहले तो केंद्र सरकार ने यह सोचना चाहिए कि हमारे बिजली घरों को कोयला आ, कितना लगता है।
जी।
तो मैं आपको बता दूं कि एक लाख इकतालीस हजार नौ सौ चौबीस मैट्रिक टन कोयला हमको रोज लगता है और यह कोयला लगने के बाद मिलता कितना है हमको? एक लाख बत्तीस हजार छः सौ बयालीस उनतीस तारीख का जो डाटा है उसके ऊपर से बता रहा मैं, हमको मिला और हमने खर्चा किया एक लाख तीस हजार सात सौ तिरसठ मैट्रिक टन।
जो डाटा है
आज की स्थिति आप देखेंगे कि कोराडी का हमारा जो प्लांट है 1980 मेगावाट का, उसमें एक दिन बहत्तर घंटों का हमारे पास आ, कोयला यहाँ पे बहत्तर one point seven two percent days का कोयला अवेलेबल है।
अवेलेबल
और नासिक में 1.74 परसेंट कोयला अवेलेबल है डेज का। और हमारे भुसावल में 1.65 पर डेज का कोयला अवेलेबल है। तो इस प्रकार से हमारे पास कोयला की अवेलेबिलिटी भी थोड़ी थोड़ी सी क्रंच में है और उसके बावजूद भी हम यहाँ काम कर रहे हैं। अब ये कहते हैं कि कोयले का पैसा हमने इनको नहीं दिया, तो मैं आपको बता दूं कि मैंने कोयले का पैसा भी दिया है। इन लोग झूठी बातें फैलाती है। ये है हमारा आ, डाटा और इस डाटा के मुताबिक आप देखेंगे कि इसमें जो आउटस्टैंडिंग ड्यूज थे हमारे एक चार दो हज़ार बाईस के बारह हज़ार पंचानवे करोड़ तेरह लाख तेरह करोड़ जो था वो हमने दे दिया।
बारह सौ पंचानवे करोड़ का वो
हमने उसके बाद बी लैंड उसके दरमियान जो मंथली हमारा आता है एक हज़ार पैंसठ करोड़ का वो भी दिया है। उसके बाद पेमेंट्स जो हमने दिया उस महीने में वो एक हज़ार चार सौ अट्ठानवे करोड़ दिया। और आज जो क्लोजिंग डेट है ये अट्ठाईस चार दो हज़ार बाईस की आठ सौ बासठ करोड़ हमारे अभी वहाँ, हम नहीं बोलते कि नहीं देना है, यह तो बिजनेस है ना कि बिजनेस में देना और लेना चलता है, आदमी आ, लेता है उसका पेमेंट करते जाता है, तो ये इट्स अ साइकिल. और उसके बाद रेलवे का भी जो रैक का पैसा था वो भी 270 करोड़ रुपया हमने दिया। हम छुपाते नहीं हमारी बात, लेकिन जो झुटलाया जाता है, जो बताया जाता है, यह सच्चाई से विपरीत है। लोगों ने तो इन लोगों ने यह कहना चाहिए कि यह कोई अकेले महाराष्ट्र प्रदेश की समस्या नहीं है, तो यह समस्या पूरी देश की है। देश के 17 प्रदेश ऐसे हैं जिसमें आज लोड शेडिंग चल रहा है और महाराष्ट्र एक पहला ऐसा अव्वल प्रदेश है कि जिसमें लोड शेडिंग नहीं के बराबरी में है, बल्कि बल्कि नहीं है, जीरो है। अब उसकी भी आ, मैं आपको आ, ये बता सकता हूँ कि एनालिसिस कि उसका चार्ट भी मेरे पास आज उपलब्ध है। देखिए यहाँ जीरो परसेंट नील ऐसा यहाँ पर लोड शेडिंग पूरे महाराष्ट्र में है।
डॉक्टर साहब, ये हुई अब तक की बात। जहां हम बात कर रहे हैं कि अब ये लोड शेडिंग की या कोयला टंचाई की, तो इसकी कोई समय सीमा हम निर्धारित करेंगे या ये चलता ही रहेगा? कब तक हमारे ऊपर में ये साया मंडराता रहेगा?
देखिए, पहली बात तो जो केंद्र सरकार के जो मंत्री मुझ पर आरोप कर रहे हैं कि हम आ, उनका बकाया देते नहीं, तो मैंने तो आपको बताया कि उनका बकाया मैंने दिया है।
जी, वो तो क्लियर है,
लेकिन मुझे उनसे आपके माध्यम से सवाल पूछना चाहता हूं मैं, क्योंकि वे दोनों केंद्रीय मंत्री यह महाराष्ट्र के ही सुपुत्र है और सुपुत्री है और यहाँ के रहवासी है। जितना मेरा संबंध महाराष्ट्र के प्रदेश से उतना संबंध उनका भी है, लेकिन उनकी जवाबदारी नहीं है कि जीएसटी की जो हमारी आउटस्टैंडिंग है वो 26,500 करोड़ है, वे कब वो देने वाले हैं?
आउटस्टैंडिंग
उनमें एक हमारी बहन खुद ही फाइनेंस की राज्य मंत्री है, कब वो देने वाली उन्होंने बताना चाहिए। और बीजेपी की सरकार जिन राज्यों में है वहाँ पर तो आप सब कुछ देते हो, लेकिन यहाँ पर देते वक्त आप हम पर सौतेला व्यवहार करते, यह कहाँ तक जायज़ है, ये बीजेपी ने सोचना चाहिए। वैट का भी पैसा हमारा अभी तक नहीं आ रहा है। और एक बात तो मुझे समझ में अभी तक नहीं आ रही कि माननीय नरेंद्र मोदी जी अपने देश के पंतप्रधान हैं। जब वे गुजरात के मुख्यमंत्री थे और उस समय जब आ, पेट्रोल और डीजल के दाम, क्रूड ऑयल के दाम पूरे संसार में बढ़ गए थे, तब हमारे तत्कालीन पंतप्रधान डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने जो नेतृत्व कर रहे थे हमारे देश का, उन्होंने पेट्रोल डीजल के दाम कम करने के लिए कहा था।
जी।
आ, उस वक्त उन्होंने आ, कहा था कि केंद्र सरकार इसकी जिम्मेदारी ले और केंद्र सरकार उसको कम करे। और आज वही व्यक्ति जो मुख्यमंत्री करके कम करने की केंद्र सरकार से बात कर रहे थे, वो राज्य सरकार को कह रहे हैं कि आपने अपना जो भी फायदा है उसको कम करे। तो कैसा ये यानी दोहरा दोहरी नीति कि जब आप मुख्यमंत्री थे तब कुछ अलग बात करते थे और आज जब पंतप्रधान हो तब आप अलग बात कर रहे हैं। तो यह दोहरापन किस लिए, यह सौतेलापन किस लिए, ये मैं आपके जरिए उनसे पूछना चाहता हूं। जबकि केंद्र सरकार को सेंट्रल एक्साइज जो मिलता है दो सौ चौरानवे परसेंट मिलता है और डीजल का जो पेट्रोल का जो मिलता है उनको वो 612 प्रतिशत मिल, केंद्र सरकार को मिलता है।
केंद्र सरकार को।
तो उसमें जो राज्य का हिस्सा तो देने की बात अलग ही रह गई, लेकिन खुद ही वो अगर उसके टैक्सेस अगर कम करे तो मुझे लगता है कि देश की जनता को जो डॉक्टर मनमोहन सिंह जी की सरकार ने उस समय राहत दी थी उस प्रकार की राहत मिल सकती है, लेकिन वे ऐसा करना नहीं चाहते। उसके लिए मैं जवाबदार नहीं हूं, जिम्मेदार नहीं हूं।
लेकिन इसके चलते आप देखिए, अगर पेट्रोल और डीजल के भाव बढ़ते हैं तो लॉजिस्टिक के भाव अपने आप बढ़ते हैं, तो कहीं ना कहीं सामान्य जनता पर इसका असर पड़ता है। तो आप मतलब एक मिलजुल कर इस पर क्या उपाय योजना की जा सकती है?
सामान्य लोगों पर तो इसका थोप दिया है केंद्र सरकार ने। महंगाई जो है वो महंगाई तो पूरे देश में बुरी तरीके से फैल गई है। एक तरफ गर्मी बढ़ रही है, दूसरी तरफ महंगाई बढ़ रही है, क्योंकि इन्होंने ट्रांसपोर्टेशन, पेट्रोल डीजल के भाव बढ़ने से ट्रांसपोर्टेशन के रेट बढ़ गए और सब्जी भाजी के रेट बढ़ गए, दाल चीनी के भाव भाव बढ़ गए, गेहूं चावल के भाव बढ़ गए।
जी। दोहरी मार हो रही है।
तो यह जो भाव बढ़ने का कारण है इन्फ्लेशन का जो है वो तो केंद्र सरकार की नीति के वजह से हो गया। वो इन नीतियों में फेल्योरनेस उनकी आगे उसके लिए उस पर चर्चा ही नहीं होती। चर्चा तो केवल भोगे पर होती है, चर्चा महंगाई पे नहीं होती, चर्चा बेरोजगारी पे नहीं होती, चर्चा हमारे किसानों के उत्पादन पर नहीं होती। इन्होंने ही कहा था हमारे यवतमाल में आकर चुनाव में 2014 के कि जो एमएसपी है वो किसान के उत्पादन के दर में, उसके अनुपात में हम डबल देंगे, ये इन्होंने कहा था।
अनुपात में होनी
तो आज जब दूसरी बार मौका मिला है उनको इस देश का प्रधानमंत्री बनने का, तो अब भी क्यों नहीं उसके बारे में सोच रहे? देश की जनता के बारे में वे अगर सोचे तो निश्चित रूप से एक अच्छा हो सकता है। हमारे नेता श्री राहुल गांधी जी को भी रोज उनसे प्रश्न पूछने का काम नहीं रहेगा।
चाहिए। मंत्री जी, आपने बात में ये कहा कि आज राजनीति में जो मुद्दे होने चाहिए उन मुद्दे को छोड़ के ऐसे मुद्दे पर हम लोग बात कर रहे हैं जैसे घोंगा, हनुमान चालीसा, तो ये क्या राजनीति का घटता हुआ स्तर है? इस दृष्टिकोण से आप देखते हैं, इसको कैसे विकसित करेंगे आप?
मुझे अच्छे से याद है कि जब 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को घटना समिति के घटना सभा के आखिरी भाषण देते वक्त डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी ने कहा था कि हमारा देश जो है वो एक समाज का, एक धर्म का, एक पंथ का देश नहीं है। इस देश में अलग-अलग किस्म के लोग रहते हैं और सहिष्णु भारतीय रहते हैं।
सहिष्णु भारत की हम उन्होंने बात
भारतीय संस्कृति ही उससे बनी है कि अनेकता में एकता, इसमें ही भारतीय संस्कृति बनी है। तो जब कहीं कोई धर्मांधता किसी धर्म की लादने की कोशिश इस देश में करेगा तो यह देश हमारे संकट में बुरी तरीके से फंस जाएगा और लोकतंत्र को गहरा नुकसान उससे पहुंच सकता है। तो मैं समझता हूं नुकसान होने जा रहा है, इसे रोकने की आवश्यकता है, लेकिन केंद्र सरकार इसको अनदेखा कर रही है।
मंत्री जी, आप हम अब आपका जो रोल है पालक मंत्री, उस दृष्टिकोण से मैं nagpur के बारे में आपसे पूछ, पूछना चाहूंगा। nagpur का आपसे जब बात करते हुए हमने देखा है कि आपका एक सपना है कि nagpur एक ग्रीन सिटी करके उभरे, पानी की किल्लत यहाँ पे ना हो। लेकिन आज हम देखते हैं कि nagpur के आप किसी भी गार्डन में चले जाइए महानगर पालिका के, जहाँ के हमारे आजू बाजू में वहाँ के झाड़ झंखाड़ सब सूखे पड़े हुए हैं, एक अकाल सा वातावरण पूरा। एक बात अच्छी है कि nagpur में हम सीमेंट के रास्ते बन रहे हैं, हम उसकी सद, मतलब सराहना करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं nagpur की ग्रीनरी को खोते हुए नहीं देख रहे हैं आप।
देखिए, पहली बात तो किसी भी शहर का विकास करते वक्त उस विकास की तीन चार बातें सोचना बहुत ज़रूरी होती है विकास के बारे में।
जी।
पहली बात तो विकास का ग्रोथ इंजन उस शहर का, उस ज़िले का क्या होना चाहिए।
फिर उस विकास का एनवायरनमेंट पे क्या असर पड़ना है उसके बारे में चर्चा होनी चाहिए और उसको देखते हुए उसका नियोजन होना चाहिए। तो जिस वक्त हम इस शहर में सीमेंट के रोड बनाने लग गए, तब हमने ये नहीं सोचा कि हमारे ज़मीन में जो पानी अंदर जाता है और अंदर जाने के बाद उस पानी को कुएं के ज़रिए हम पीने के लिए जब उसको निकालते हैं तो उस पर उसका क्या असर पड़ेगा। और दूसरी बात, उसी समय हमको ये भी देखना पड़ता कि हमारी जो सीवेज लाइन जाती है, हमारी जो इलेक्ट्रिक की केबल जाती है, हमारी जो टेलीफोन की केबल जाती है, जो ट्रंक लाइंस जाती है, तो इनके बारे में भी नियोजन करना पड़ता है। और साथ-साथ में इस, उस शहर में ग्रीनरी कैसी डेवलप हो, जिस एनवायरनमेंट फ्रेंडली एनवायरमेंटली हम कैसे हो सके, उसका नियोजन करना पड़ता। तो मुझे लगता है कि महानगर पालिका ने पिछली भाजपा की सत्ता पंद्रह साल रही, उन्होंने इस पर बिल्कुल ध्यान केंद्रित नहीं किया, उसमें वे एक प्रकार से असफल साबित हुए और झाड़ तो तोड़ दिए, रास्ते बनाने में झाड़ तोड़वा दिए इन्होंने, और लगाने के नाम पर बहुत बड़ा प्रोपोगंडा किया गया कि हम आ, बहुत बड़े करोड़ों में झाड़ लगाएंगे, लेकिन झाड़ों की गिनती अगर आप करोगे तो nagpur की आ, जो ग्रीनरी थी वो ग्रीनरी में आज का बहुत बड़े पैमाने पे कमी आई है, नंबर एक। नंबर दो, आपको लगता है, मैं कल ही शायद अखबार पढ़ रहा था और अखबार पढ़ते वक्त मेरे ध्यान में आया कि शहर के कुएं सूख गए हैं।
सही बात है जी।
और शहर के अगर कुएं सूख गए तो फिर ये सोचना चाहिए कि हमारे जमीन में पानी कितना है, कितना बचा हुआ है।
कितना बचा हुआ है,
तो इन लोगों ने कभी रिमोट सेंसिंग सेंटर से यहाँ की जमीन का मैपिंग करवाया क्या कि यहाँ के ज-, या जीएसडीए जो होती है, जो वाटर सर्वे करती है, वो वाटर ग्राउंड वाटर सर्वे का उनके साथ चर्चा की क्या कि जमीन में कितना पानी है, तो अपने आप आपको दूध का दूध और पानी का पानी नजर आएगा।
और उस डायरेक्शन में फिर उस पर कुछ उपाय योजना भी की जा सकती थी।
निश्चित रूप से अगर हमको कन-, कमी नजर आती है तो उसकी उपाय योजना की जा सकती है। प्लांटेशन इसीलिए लगाया जाता है कि प्लांटेशन के माध्यम से यहाँ जो प्रदूषण होता है वो रोका जाए, नंबर एक, चाहे वो वाटर पोल्यूशन रहे चाहे एयर पोल्यूशन रहे, ये दोनों पोल्यूशन और साउंड पोल्यूशन तीसरा, ये तीनों को रोकने का काम प्लांटेशन करती है और उसके लिए प्लांटेशन की आवश्यकता होना, अ, लाजमी है, जो कि हमारे शहर में बिल्कुल हुआ नहीं है, नंबर वन। नंबर टू, स्वच्छ भारत की बात तो आपने कही, लेकिन मैं कुछ दिनों से अखबार पढ़ते आ रहा हूँ, खास करके महानगर पालिका के आने वाले अगले चुनाव को ध्यान में रखते हुए अखबारों में जो इंटरव्यूज आ रही जनता की, कुछ संस्थाओं की, एनजीओज की, उसमें कचरे को लेकर बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं।
जी। प्रश्न सवाल, बिल्कुल सही बात है।
तो वो कचरे को लेकर जो सवाल उठ रहे हैं उस पर भी ध्यानाकर्षण नहीं है प्रॉपरली। तीसरी बात, हमारे यहाँ के जितने बगीचे हैं, हमारे कार्यकाल में तो वह बगीचे हमने बनवाए थे और उसकी ग्रीनरी मेंटेन की थी, आज वो सूखे नजर आ रहे हैं, वहाँ की टाइलें उखड़ गई है, वहाँ के टॉयलेट्स खत्म हो गए हैं। और तीसरी बात, हमारे यहाँ आम नागरिकों को हर मार्केट में और हर पब्लिक प्लेस में जो जन सुविधा चाहिए वो जन सुविधा भी नहीं मिल रही। चौथी बात, आपने जो कही पानी के बारे में, पानी की किल्लत को देखते हुए ग्राउंड वाटर आपका बढ़ना चाहिए। बिल्डिंग्स लॉ में, एमआरटीपी एक्ट में कहा गया है कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग होनी चाहिए। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग कंपलसरी करने के लिए जिस प्रकार से किसी बिल्डिंग को अंगार नहीं लगनी चाहिए, उसके लिए फायर डिपार्टमेंट से एनओसी ली जाती है। फिर रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए और यहाँ ग्राउंड वाटर डेवलपमेंट के लिए हम जीएसडीए की एनओसी क्यों नहीं मांगते? अगर वो मांगे और वो कंपलसरी करे तो बिल्डिंग प्लान के इसमें वो कंपलसरी हो जाता है कि उनको रेन वाटर हार्वेस्टिंग करनी चाहिए। तब कहीं हमारी तमाम चीज़ें ये दुरुस्त हो सकती है। हम आ, यह भी बात हमने सुनी कि नाग नदी में हम शिप चलाने वाले हैं, नाव चलाने वाले नाग नदी में, लेकिन आप जाकर देखेंगे तो इवन एयरक्राफ्ट की बात की गई थी कि पानी से एयरक्राफ्ट ले जाएंगे, तो नाग नदी तो सूख गई है, उसमें पानी ही नहीं है, सीवेज नजर आता है, पीली नदी में सीवेज नजर आता है।
वो एक सपना है।
और जो कल की ही रिपोर्ट अखबार में मैंने पढ़ी कि गांधी सागर जो हमारा टैंक है, जलाशय है, उसमें भी पानी बरसात का जो जमा होना चाहिए वो 85% से भी कम जमा होने वाला है। इसके बारे में मैंने अखबारों में पढ़ा, खुदों के मैं नहीं बोल रहा हूं। तो ये जो तमाम बातें हैं, इसकी चर्चा अपने पार्टी से हटकर एक पालक मंत्री इस नाते से मेरा निवेदन रहेगा तमाम राजनीतिक पार्टियों को कि अगर आप चाहते हैं कि हमारा शहर निश्चित रूप से सुंदर बने, स्वच्छ रहे और अच्छा बने, तो हमने चर्चा करनी चाहिए।
एक शहर विकास के
फुटाला तालाब जो है हमारे यहाँ, फुटाला जलाशय, उसमें विविंग गैलरी आपने बनाई, लेकिन वो पूरी सड़क के ऊपर बनाई आपने, सड़क के बाहर बना सकते थे आप, आपके पास पैसा था, आपके पास नियोजन था, एजेंसी थी, फिर आपने रास्ते के ऊपर क्यों खड़ा कर दिया? आप, आपने एक प्रकार से वो व्यू जो सड़क से दिखता था वो डेवलपिंग का, और जो उसकी ब्यूटी, जो सुंदरता है फुटाला लेक की, उस ब्यूटी को कहीं तो भी रोकने की कोशिश की, उसको मार दिया है आपने, उसका कत्ल कर दिया है, पब्लिक एक्सेस को अफेक्ट किया। It was a happening place. एक यानी लोगों को आनंद, अपना आनंद जो है व्यक्त करने की जो जगह थी, या खास करके युवा साथियों को, युवा वर्ग को, उसको उसका कत्ल आपने कर दिया। आज क्रिकेट की मैच भी भारत जीतता है तो उसका उसका आनंद उत्सव वहां पर नहीं हो सकता, फ्रेंडशिप डे का आनंद उत्सव वहां नहीं हो सकता, ना दिवाली का आनंद उत्सव हो सकता, ना नव वर्ष का आनंद उत्सव हो सकता। आपने एक ऐसी जो जगह थी इस शहर में, एक ही, कि जो तमाम युवकों को अट्रैक्ट करती थी, बाहर से आने वाले सारे पर्यटकों को अट्रैक्ट करती थी, उसको कहीं तो भी प्रतिबंधित कर दिया है।
अ, मंत्री जी, हम आपके अचीवमेंट का एक दौर अभी आपसे सुनना चाहेंगे, लेकिन एक अहम बात मैं करना चाहूँगा। आज के दौर में जहां हमने जिक्र किया भोंगा, दूसरा ये हनुमान चालीसा का जो माहौल चल रहा है, आप पूरे प्रशासकीय जिम्मेदारी अपने ऊपर में लेते हैं, चाहे पुलिस प्रशासन हो या प्रशासकीय यंत्रणा हो, एडमिनिस्ट्रेशन हो। बाकी पूरे महाराष्ट्र को देखते हुए nagpur का जो वातावरण है आज भी सौहार्दपूर्ण है, तो ये आप कैसे कर पाए? देख
देखिए, nagpur में विचारों के दो केंद्र हैं, एक तरफ संघभूमि है तो दूसरी तरफ दीक्षा भूमि है, और दोनों विचारों में टकराव तो हर वक्त रहा है और वो लाजमी भी है।
जी। जी। लाजमी है। जी।
उसके बावजूद भी nagpur ने अपनी गरिमा को बनाए रखा है। किस प्र, किसी भी प्रकार का धार्मिक आंदोलन नहीं हुआ यहाँ पर, छेड़छाड़ नहीं हुई है। पहले किसी ज़माने में हुआ करती थी, लेकिन पिछले 40-50 सालों में तो मैंने यहाँ वो चीज़ देखी नहीं है। और आज का अगर आप सोचेंगे तो मैं पालक मंत्री करके निश्चित रूप से आपको बताना चाहूँगा कि nagpur के पुलिस आयुक्तालय ने और nagpur के पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार जी ने, nagpur के मनपा आयुक्त राधाकृष्णन जी ने, nagpur सुधार प्रन्यास के चेयरमैन मनोज सूर्यवंशी जी ने, nagpur की कलेक्टर आ, हमारी श्रीमती आर विमला जी ने, nagpur की विभागीय आयुक्त हमारी डॉक्टर माधवी खोड़े जी ने, इन्होंने बहुत अच्छे से nagpur को संभाले हुए है, nagpur जिले को संभाला है। और अमितेश जी ने corona में तो बहुत अच्छा काम किया उनके टीम ने, और उसके साथ-साथ आज सारी घटनाएं बम्बई, पुणे, औरंगाबाद इस तरफ होते वक्त भी nagpur को उन्होंने नियंत्रित कर रखा और ऐसा कुछ यहाँ नहीं हो उसका पूरा कोशिश किया। और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा विरोधी पार्टी के लोगों को भी कि उन्होंने, आ, इसमें हमारा साथ दिया है। अब देखते हैं कि कितने दिन उनका साथ हमको इसमें मिलता है कि वे सामाजिक सद्भाव बनाने में यहाँ हमको सहयोग करे। और मेरी उनसे नम्रतापूर्वक प्रार्थना भी रहेंगी कि कृपा करके nagpur का सामाजिक सद्भाव बिगाड़े नहीं, तो उसको सुधारने में हमारे पुलिस विभाग को, प्रशासकीय जिला प्रशासन को सहयोग करे, यही मेरी भावना रहेगी और उनको, अ, निवेदन रहेगा।
ऊर्जा मंत्री होने के नाते और पालक मंत्री होने के नाते पूरी जनता आपको देख रही है। चलते चलते, क्योंकि समय की सुई भी हमें थोड़ा सा विराम लेने का इशारा कर रही है, तो मंत्री महोदय आप हमारी जनता को इस वक्त इस प्लेटफॉर्म से क्या संदेश देना चाहे, वो चाहे इलेक्ट्रिसिटी सेविंग्स की बात हो, आने वाले कोविड की चौथी लहर हो, या एक nagpur में सौहार्दपूर्ण वातावरण बने रहे, पालक मंत्री के नाते आप उनसे क्या कहना चाहेंगे?
पालक मंत्री करके मैं पूरी nagpur शहर के और जिले की तमाम जनता को नम्रतापूर्वक निवेदन करना चाहूँगा कि corona हमारे ज़िंदगी से चला गया, ऐसा आप बिल्कुल मत सोचिए। corona हमारे ज़िंदगी से गया नहीं है, उसकी चौथी लहर की बांग बज चुकी है। इसलिए बगैर मास्क के आप घर से बाहर ना निकले और कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा समय बाहर में रहते हुए आप मास्क लगा के रहें। नंबर दो, मैं सबसे यह भी नम्रतापूर्वक निवेदन करना चाहूँगा कि बिजली का बहुत बुरा संकट हमारे देश में आ चुका है। कोयले की कमी के वजह से कोयला संकट भी हम पर है, जिससे हम बिजली का उत्पादन करने में भी कई बार, अ, सक्षम नहीं हो पा सकते। ऐसे वक्त बिजली का जो आप उपयोग करते हो अपने निरंतर जिंदगी में और जितने भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेटियर्स है उसके लिए, तो कहीं तो भी उसमें रियायत बरते और कोशिश कीजिए कि बिजली की खर्चा आप कम कर सके। यह भी आपसे नम्रतापूर्वक निवेदन रहेगा। नम्रतापूर्वक आपसे यह भी निवेदन रहेगा कि हमारे nagpur का एक इतिहास रहा है कि सामाजिक सौहार्द बना, बना के रखने का, उसको कायम करने का, सामाजिक सद्भाव बना के रखने का, तो उसे मत तोड़िए, उसे मत झोंकिए और उसको बना के रह-, रखने में हमें सहयोग प्रदान करे जिला प्रशासन को और पुलिस प्रशासन को। यही नम्रतापूर्वक निवेदन मैं आपसे करना चाहता हूँ।
मैं भी दर्शकों से इसी बात को दोहराना चाहूँगा कि देखिए, चाहे हम किसी भी धर्म के हो, चाहे हम किसी भी जात के हो, हम सबसे पहले भारतीय हैं, मानवता हमारा धर्म है। ऐसा अगर ना होता तो अक्षय तृतीया और ईद शायद एक दिन नहीं आती। तो जब हम ये सारे त्यौहार एक साथ मनाते तो क्यों ना हम भाईचारा बर-, बताए, बनाए रखें। साथ ही बहुत सही बात कही कि जहां हम प्रशासन को या सरकार को बोलते हैं कि आप हमें बिजली की आपूर्ति कराएं, बेसिक चीज़ों की आपूर्ति कराएं, तो क्या ये हमारा कर्तव्य नहीं बनता कि हम इन सारी चीज़ों का उपयोग सही ढंग से करें, हम अपनी जिम्मेदारियां समझें। और इन्हीं जिम्मेदारियों को आज हमें समझाने की कोशिश की हमारे ऊर्जा मंत्री, पालक मंत्री डॉक्टर नितीन राऊत इन्होंने। मैं इनका और पूरी INBCN टीम की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आज उन्होंने वक्त निकाल कर हमारे साथ में बात की। बहुत बहुत शुक्रिया सर।
Thank you.